Hello friends, welcome to Centre Study. हम आपके लिए लेकर आ गए हैं CTET paper 2 language 2 आपकी जो 2021 जनवरी 2024 को जो पेपर हुआ है उसकी आंसर की लेकर आ गए हैं उर्दू की। आइए स्टार्ट करते हैं हमारी आंसर की को। तो सबसे पहले आपको 121 से 128 तक पैसेज है, जो कि पैसेज है रमज़ान के पूरे 30 रोज़ों के बाद ईद आती है, ये वाला पैसेज है और इसके आंसर हम चलेंगे सीधे क्वेश्चन के बाद आंसर। गांव का मुतज़ाद बताना था, तो गांव का मुतज़ाद हो जाएगा 121 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 शहर, ऑप्शन नंबर 4 शहर। क्वेश्चन नंबर 122, गांव में चहल पहल क्यों है? तो 122 का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, ईद की वजह से चहल पहल थी। क्वेश्चन नंबर 123, हामिद का बाप पिछले साल किस बीमारी की नज़र हो गया? तो ये भी आपको पैसेज में ही गिवन था, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 130 का राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 1 हैजे की बीमारी की नज़र। क्वेश्चन नंबर 124, अमीना कोठरी में बैठी क्यों रो रही थी? तो 124 का राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर 3, ईद के दिन उसके घर में दाना नहीं है, इसकी वजह से वो रो रही थी। क्वेश्चन नंबर 125, फहमीन के कपड़े सीने की वजह से उसको क्या मिला, यानी कि अमीना को? तो 125 का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, 8 आने मिले थे। क्वेश्चन नंबर 126, अमीना ईद के लिए अठन्नी को किस तरह बचा बचाती चली आई थी? तो 126 का राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर 2, ईमान की तरह बचाती चली आई थी। क्वेश्चन नंबर 127, गरीब की जमा क्या है? तो गरीब की जमा क्वेश्चन नंबर 127 का राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 3 गरीबों। क्वेश्चन नंबर 128, हामिद की उम्र कितनी है? तो हामिद की उम्र है दोस्तों 4 साल, ऑप्शन नंबर है आपका 4। तो ये थे 128 तक। अब अगला वाला पैसेज है जो कि 129 से 135 तक क्वेश्चन होंगे और उसके बाद हमारे पेडागोजी के क्वेश्चन होंगे। तो ये वाला आपका पैसेज है, बेग बेगम अफजल के कमरे में बैठी स्वेटर बुन रही थी, जुम्मन बौखलाया हुआ आता है। तो ये वाला पैसेज आपने पढ़ ही लिया होगा और इसके सीधे हम आंसर की तरफ चलेंगे क्वेश्चन नंबर 129 पर। जुम्मन ने बेगम को किसके बारे में बताया? तो 129 का राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर 3, नए जूतों के बारे में। क्वेश्चन नंबर 130, बेगम अफजल कमरे में क्या कर रही थी? तो 130 का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, स्वेटर बुन रही थी। क्वेश्चन नंबर 131, सितारा ने मालकिन को क्या मशवरा दिया? 131 का दोस्तों राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 3, जुम्मन सामान लेकर जुम्मन सामान लेकर जाएगा तो जूते भी लेते जाएगा। क्वेश्चन नंबर 132, कमरे की जमा क्या है? तो 132 का दोस्तों राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 3 कमरों।
133 पुराने का मुतज़ाद है, तो 133 का राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन, नए। फिर क्वेश्चन नंबर 134, बेगम ने नाराज़ होकर जुम्मन से क्या कहा? तो 134 का राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर तीन, बातें मत बताओ, बातें मत बनाओ, भुलक्कड़ कहीं के। क्वेश्चन नंबर 135, साहब कौन से जूते पहनकर दफ्तर चले गए थे? 135 का दोस्तों राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक, पुराने जूते पहनकर। अब यहाँ से आपके पैडागोजी के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे पैडागोजी के क्वेश्चन, जो कि आपके पंद्रह क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 136, कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 के हवाले से ज़बान की तालीम के बारे में कौन दुरुस्त नहीं है? यहाँ पर आपसे पूछा गया था दुरुस्त नहीं है। पहला है सह लिसानी फार्मूले के तहत हिंदुस्तानी ज़बानों की तालीम, दूसरा है सह लिसानी फार्मूले के तहत अंग्रेज़ी की बतौर ज़बान तालीम, ऑप्शन नंबर तीन है सह लिसानी फार्मूले के तहत क्लासिकी ज़बान की तालीम, या चौथे ऑप्शन में है सह लिसानी फार्मूले के तहत मादरी ज़बान या घर की ज़बान की तालीम। तो यहाँ पे गलत नहीं है, जो गलत दुरुस्त नहीं है वो बताना था। तो 136 का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन यानी कि सह लिसानी फार्मूले के तहत हिंदुस्तानी ज़बानों की तालीम। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस में चलेंगे। आठवीं जमात का उस्ताद पांच जुमलों पर मुश्तमिल अंग्रेज़ी का एक मतन पढ़कर दोबारा सुनाता है और तलबा यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर है, सुनने के लिए कहता है। फिर तलबा को चार ग्रुप में बांट कर असल से करीब मतन दो बार लिखवाने के लिखने के लिए कहता है। इस सरगर्मी को क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन है इज्तिमाई इमला, दूसरा है सुनने का काम, तीसरा है लिखने का काम, या चौथा है इक़्तिबास का इमला। तो एक सौ सैंतीस का जो राइट ऑप्शन होगा वो इक़्तिबास का इमला ही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस, दर्जा ज़ैल में से कौन तरीक़े अमल ज़बान में अच्छे से लिखने की आमोजिश में शामिल है? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, मैं सीधा ऑप्शन पर आता हूँ। एक सौ अड़तीस का जो राइट ऑप्शन होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, ज़बान की आमोजिश के बारे में दर्जा ज़ैल में से कौन सा बयान दुरुस्त है? यहाँ पे सही वाला बताना है। पहला है मकामी या पहली ज़बान की जानकारी दूसरी ज़बान की आमोजिश में मुआविन होती है। दूसरा है पहली ज़बान की आमोजिश दूसरी ज़बान की आमोजिश से बिल्कुल मुख्तलिफ है। तीसरा है मकामी या पहली ज़बान की जानकारी दूसरी ज़बान की आमोजिश में मुहम्मल होती है। या चौथी है मकामी या पहली ज़बान की जानकारी का दूसरी ज़बान की आमोजिश से कोई लेना देना नहीं है। तो दुरुस्त बताना था। एक सौ उनतालीस का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, यानी यानी कि मकामी या पहली ज़बान की जानकारी दूसरी ज़बान की आमोजिश में मुआविन होती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस में चलते हैं। सातवीं जमात का तालिब इल्म चार ज़बानें कनिज़ मराठी, हिंदी, अंग्रेज़ी बोल सकता है। वो अपने वालिदैन से बात करता है, चारों ज़बानों को बआसानी इस्तेमाल करता है और स्कूल में सिर्फ हिंदी और अंग्रेज़ी ज़बान बोलता है क्योंकि उसके असातिज़ा और अहबाब सिर्फ यही ज़बानें जानते हैं। इस अमल को क्या कहा जाता है? पहला है थोड़ा सा ये ब्लर है, बदलना, या बीन लिसान, बैन लिसान, या मादरा ज़बान सलाहियत, या कोड मिलाना, कोड बदलना। पहला था कोड बदलना। तो दोस्तों 140 का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर तीन, मादरा ज़बान सलाहियत। अब क्वेश्चन नंबर 141 में चलेंगे। किसका ताल्लुक एक दिमक ज़बान या मुख्तलिफ मवाद के लिए दरकार ज़बान में महारत से है? क्वेश्चन ऑप्शन नंबर है तरसीली ज़बान में महारत, ऑप्शन नंबर टू है वकूफ़ी वकूफ़ी कादिम लिसानी महारत, तीसरा है बैन लिसानी महारत और चौथा है बुनियादी आपसी तरसीली महारत। तो 141 का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, सी ए एल पी वाला। क्वेश्चन नंबर 142, एक ऐसा मौका एक ऐसा मौका जहां तलबा को ज़ेर और मौजू के मुखालिफ तनाजुर से वाकिफ़ कराया जाता है ताकि वो बेहतर अंदाज में समझ सके, या इस अमल के ज़रिए तलबा में किसी चीज़ को फ़रोग़ दिया जा रहा है। पहला ऑप्शन है तनकीद तनकीदी और ख़वानगी, दूसरा है ख़वानगी का फ़रोग़, तीसरा है तनकीदी तजज़िया, या चौथा है अमल पर मुबनी तरीक़ तदरीस। तो 142 का दोस्तों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर तीन, तनकीदी तजज़िया। क्वेश्चन नंबर 143, पाँचवीं जमात का उस्ताद व प्लेट, चम्मच, प्लेट और दूसरे बर्तन अपनी क्लास में लेकर आता है ताकि बावर्ची खाने की चीज़ों के बारे में तौज़ीही जुमले लिखकर लफ्ज़ियात की तदरीस कर सके। ज़बान की तदरीस में से उन चीज़ों को क्या कहा जाता है? पहला ऑप्शन है पकाई जाने वाली अशिया, दूसरा है असल ज़िंदगी के काम, तीसरा है तदरीस मवाज, या चौथा है रेलिया। तो क्वेश्चन नंबर 143 का जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। 143 का ऑप्शन नंबर चार रेलिया। क्वेश्चन नंबर 144, समाजी उलूम की क्लास में आमोज़गार क्लासरूम के लेक्चर की मरकज़ी ख़याल को समझता और उसे जहन नशीन करना चाहता है, इस महारत को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है लिखने की महारत, दूसरा ऑप्शन है वकूफ़ी महारत, तीसरा ऑप्शन है पढ़ने की महारत, या चौथा ऑप्शन है सुनने की महारत। तो 144 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, वकूफ़ी महारत। क्वेश्चन नंबर 145, आमोज आमोजिशी माहसुल की कोशिश होती है कि आमोज़गार आमोज़गार को उस काबिल बनाते हुए बनाते हुए कि वो, पहला ऑप्शन है तमाम महारतों को आमोजिश की असल तरीन सतह हासिल करें, दूसरा ऑप्शन है काबिल कदर अंदाजी में लिसानी अनासिर को हासिल करें, तीसरा ऑप्शन है काबिल कदर अंदाज में कवायदी मालूम मालूमात हासिल करें, या चौथा ऑप्शन है काबिल कदर अंदाजी में महारतें हासिल करें। 145 का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, काबिल कदर अंदाजी में महारतें हासिल करें। क्वेश्चन नंबर 136, मादराई ज़बान क्या है? पहला ऑप्शन है क्लासरूम में माकज़ तौर पर एक एक से ज़ायद ज़बानों को बरतने के तर्ज तदरियासी अमल को कहते हैं, या दूसरा ऑप्शन है यह तालीम ये तालीम में ज़बान की पॉलिसी से मुताल्लिक़ है, जिसमें बताया जा सक, जिसमें बताया जाता है कि स्कूल में कितनी बार ज़बानें पढ़ाई जाती है। या तीसरा ऑप्शन है, इसका मतलब ज़बान की तदरीस व आमेज़िश में एक ज़बान से दूसरी ज़बान का सफ़र है। या चौथा ऑप्शन है, इसका मतलब ये समझना है कि ज़बानें वक्त के साथ कैसे बदलती है। तो 146 का दोस्तों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर वन, क्लासरूम में माक़ज़ के तौर पर एक से ज़ायद ज़बानों को बरतने के तदरीसी अमल को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, यहाँ पर एक सवाल से दिया गया है, उसे पढ़िए और बताइए कि यह किस तरह का सवाल है। छोटी बच्ची की कहानी पढ़ने के बाद आपको इसकी तकालीफ व असालीफ बर्दाश्त करने के हौसले से काफ़ी मुतास्सिर होते हैं। एक ख़त लिखकर आपकी लड़की की हौसले की तारीफ़ करना चाह चाहते हैं। 120 अल्फाज पर मुश्तमिल एक ख़त लिखें। ये क्या है? पहला ऑप्शन इर्तिशाही सवाल है, दूसरा है इस्तिदलाली सवाल है, या चौथा है इजहारी सवाल है, या चौथा ऑप्शन है तवील जवाबी सवाल है। एक सौ सैंतालीस का राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर दो, इस्तिदलाली सवाल। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, सह लिसानी फार्मूले के हवाले से कौन सा दुरुस्त बयान है? तो यहाँ पे कौन सा दुरुस्त है यह बताना था, यानी कि सही वाला बताना है। सो एक सौ अड़तालीस का मैं सीधा आपको ऑप्शन बताता हूँ, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, यानी कि तमाम बच्चे अपनी स्कूली तालीम का आगाज़ मादरी ज़बान या घर की ज़बान से करते हैं और बाकी स्कूल मुकम्मल करते करते कम से कम दो मज़ीद ज़बानें सीख लेते हैं। ये सही ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, ज़ेल दर्जा ज़ैल में से कौन सा तरीक़ा ज़बान की आमोजिश की ज़रूरियत के तौर पर ज़बानी मश्क और ज़बान की रस्मी व उसूली अज्ज़िया पर अबूर की वकालत करता है? पहला ऑप्शन है कवायद के अतलाक का तरीका, दूसरा ऑप्शन है कुल जिस्मानी रद्द अमल, तीसरा ऑप्शन है समाई लिसानी लिसानियत, या चौथा ऑप्शन है तरसीली ज़बान की तदरीस। एक सौ उनचास का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा समाई लिसानियत, ऑप्शन नंबर तीन। हमारे वीडियो को लास्ट क्वेश्चन में देखते हैं, क्वेश्चन नंबर डेढ़ सौ, तोज़ी तोज़ीही मालूमात क्या है? पहला ऑप्शन है कवायदी मशक़ों में गलतियों को पहचानने के तरीके के बारे में जानना, या दूसरे ऑप्शन में है कवायदी मशक़ों को बरतने के तरीक़ों के बारे में जानना, या तीसरे ऑप्शन में है ज़बान में लफ्ज़ के तलफ़्फ़ुज़ को जानना, या चौथे ऑप्शन में है कवायद कवायदी मशक़ों के बारे में जानना। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, कवायदी मशक़ों के बारे में जानना। तो ये थे हमारे टोटल थर्टी क्वेश्चन जो कि आपके 2024 के जनवरी के पेपर में यानी कि आज के पेपर में पूछे गए आपके लैंग्वेज टू के, और ये paper 2 की हमने डिस्कस किया। अगर आपको पेपर वन के क्वेश्चन पेपर की नीड है तो आप हमारे, अगर इस क्वेश्चन पेपर को आपको नीड है तो आपको ये टेलीग्राम पर मिल जाएगा। और पेपर वन का सॉल्यूशन जल्दी ही हम लैंग्वेज वन उर्दू और लैंग्वेज टू उर्दू दो, दोनों ही जल्दी अपलोड करेंगे। तो आप हमारे चैनल के साथ लगातार जुड़े रहे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।